नमस्कार मैं हूं संगीता राय, पुर्वांचल एक्स्प्रेस नियूस के इस वेपोर्टल में आपका स्वागत है आईए देखते हैं हमारे समवादाता, राम सकल यादो की ये विशेश रिपोर्ट आजमगर सहर के मद्य में बड़ादियो मंदिर के पास इस्थित अगरवाल स्टेशनल नामक पर्म पर मंगलवार को दिन में स्टाड़े बारा बजे जी इस्टी विभागी आजमगर के टीम ने छापे मादे की टीम की अधिकाई राजनातिवारी ने बताया कि उनके सीनिय अधिकारी को सिकायत मिली थी जिसके बाद निर्देश मिलने पर इस्पेसल इन्वेस्टिगेशन टीम वहाँ पर जाच करने पहुची अभी stock investigation जारी है इनकी stock में computer पर जो stock inventory दर्ज है उससे मिलान करके अगर stock exchange या कम पाय जाता है तो उसके आधार पर penalty लगाई जाएगी फिलाहल अभी कारवाई कई घंटे तक चलेगी इनकी एक जाच करने आये हैं एक complaint इनकी थी और उस complaint के संबंध में जाच करने आये हुए है प्रापर आई एनस इसके लिए जारी है हमारे जीसी साहब के द्वारा अभी जाच हमारी चल रही है अभी stock inventory बनाई जा रही है stock inventory बन जायेगी उसके पर शाथ इनके computer stock sheet से उसका मिलान करेंगे अब मिलान में जो भी माल के अनि मित्ता मिलेगी access मिलेगा या shortage मिलेगा उस पर जो भी tax बनता होगा penalty बनती होगी वो इनसे जमा कराये जाएगी अभी तक तो कुछ नहीं इस पर ठोपाया है चोकि अभी जाच चल रही है अभी जब पूरा stock की inventory बन जाएगी उसके पर शाथ हम लोग फिर valuation उसका करेंगे अभी हम समझ रहे हैं चोकि अभी stock की जाच चल रही है तो करीब लगभग एक घंटा तो लग जाएगा भी stock की inventory तैयर होने में और उसके पर शाथ कम सकम दो घंटे और लगे गए तो तीन घंटे तो हम मान के चलें अभी कि तीन घंटे अभी लगें शहर में और भी वेब साइन है काउंड होगा के लोगों करती कारवाई की जाएगा जांच होगी जो अबैद तरीके से जो भी लिप्त होंगे और जिनके विरुद्ध कोई शिकायत प्राप्त होगी या हमारे डेटा एनाल्सिस के द्वारा पोर्टल पर अगर हमको को कोई अनि मित्ता कोई भी वेजन प्रकार्श में आता है तो उसकी तो रूटीन जाज हम करते ही है अब प्रापर अनुमती से की जाती है हमारी जीसी साहब अनुमती देते हैं तो उसके लिए तो विभाग ही हमारा बना है विभाग का नाम ही है स्पेशल इनिविस्टिकेशन डि कार्श में तो वो तो हम जास करते ही है को हमारी खबर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए